काशी के ज्ञानवापी मथुरा के ईदगाह और आगरा के ताजमहल के बाद अब अजमेर शरीफ दरगाह के मंदिर होने का दावा किया गया है। इसकी जांच को लेकर राजस्थान के मुख्यमंत्री को पत्र दिया है।
महाराणा प्रताप सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजवर्धन सिंह परमार ने आज फिर से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया, जिसमें उन्होंने राजस्थान सरकार को पत्र लिखकर अवगत कराया है कि अजमेर में स्थित हजरत ख्वाजा गरीब नवाज दरगाह हमारा प्राचीन हिंदू मंदिर है। वहां की दीवारों और खिड़कियों में स्वस्तिक के चिन्ह मिले हैं और अन्य हिंदू धर्म से संबंधित चिन्ह प्राप्त हुए हैं। अतः महाराणा प्रताप सेना आपसे अनुरोध करती है कि वहां भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग द्वारा सर्वे करवाया जाए, जिससे आपको पुख्ता सबूत प्राप्त होंगे कि वह हिंदू मंदिर है। अब आपको उनके द्वारा लिखे इस पत्र से महाराणा प्रताप सेना की मंशा जाहिर हो ही गई होगी, लेकिन फिर भी हम आपको बता दें कि महाराणा प्रताप सेना ने सीधे शब्दों में राजस्थान की अजमेर शरीफ की दरगाह को हिंदू मंदिर बताया है और अब दरगाह का सर्वे करवाने की मांग गहलोत सरकार से की है। हालांकि अभी तक ज्ञानवापी और कुतुब मीनार का मुद्दा खत्म नहीं हुआ था। ऐसे में अजमेर शरीफ की दरगाह के सर्वे की मांग करना मुस्लिम पक्ष के लिए हजम होने वाली बात नहीं है। इससे मुस्लिम पक्ष उग्र हो सकता है। इसी को देखते हुए अब राजवर्धन परमार को सरकारी सुरक्षा प्रदान की जाएगी, जिसके लिए उन्होंने प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद भी किया। जैसा कि आप जानते हैं कि अजमेर शरीफ में मुस्लिम समुदाय के साथ कुछ हिंदू समुदाय भी चादर चढ़ाने के लिए जाते हैं। अब देखना यह है कि इस मांग का भारत के सौहार्द पर क्या प्रभाव पड़ता है। दिल्ली से INBCN NEWS के लिए ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।
अभी हमने स्वस्तिक चिन्ह के वहां पर सबूत पाए हैं, जिसके आधार पर हमारा यह मानना है कि वह महादेव का मंदिर है। ये जांच का विषय है, इसकी जांच राज्य सरकार और केंद्र सरकार करे एक सप्ताह के अंदर, और अगर नहीं करती है तो महाराणा प्रताप सेना का संस्थापक होने के नाते अपने दो लाख समर्थकों के साथ वहां पर जाकर स्थिति का जायजा भी लेंगे और सरकार को, जो कांग्रेस की भ्रष्टाचार सरकार है, उसको उखाड़ने का काम भी महाराणा प्रताप सेना राजस्थान राज्य में करेगी। हिंदुस्तान हिंदुओं का देश है और यहाँ एक मजार नहीं, एक कबार नहीं, एक ताजमहल नहीं, या जितनी मुगल शासकों की रोडें, कॉलोनियां और ऐसे मकबरे और तमाम जो विषय हैं वो सारे महाराणा प्रताप सेना ने उठाने का संकल्प लिया है। सदन से सड़क तक इन सारे विषयों को उठाने के लिए महाराणा प्रताप सेना एक सामाजिक संगठन बना है जो हिंदुओं को एक करके जगाना चाहता है, क्योंकि हिंदू सो रहे हैं। आज पूरे देश में पांच परसेंट मात्र हिंदू जगा है, पचानवे परसेंट हिंदू सो रहा है। इसको जगाने का काम महाराणा प्रताप सेना करेगी। सभी बहनों को, भाइयों को, बुजुर्गों को प्रणाम करके, नंदन वंदन अभिनंदन करके, जय श्री राम, हर हर महादेव, हर हर कृष्णा और जय महाराणा, जय परशुराम जैसे तमाम सुशोभित मंत्रों से सबको जगाने का काम महाराणा प्रताप सेना करेगी।
फॉर्चुनेटली हमारे लिए यहाँ पे स्वास्तिक का निशान एक मिल गया है, जो कि हमको इसको तुरंत पकड़ने की प्रेरणा दे रहा है। अदरवाइज मेरा ये मानना है कि, और इतिहास के गर्त में है ये बात, कि जितने के जितने मस्जिदें बनी हैं, बड़ी मस्जिदें, वो सारी की सारी मंदिरों को तोड़कर बनी है, इसमें कोई भी शक नहीं है। एएसआई अगर चाहे तो वो जांच के जांच करके देख ले, घोषित नहीं किया जाए, मंदिर है वो, वहां पे हमें या तो एएसआई उसको ले ले, वहां पे किसी को पूजा नहीं करने दे, जहां पे प्रूफ हो जाए, या फिर हम भी पूजा करें वहां।
तो आप जाए।